तो आप सभी सोच रहोंगे मैंने मास क्यों पहना है आज को आप टीवी न्यूस सभी जागर देख रहे हैं कि इतना एर पलुशन हो रहा है एर पलुशन की वज़े से स्कूलों में एवन दो दिन की हॉलिडेज भी हो गए थी तो इतना पलुशन हो गया है कि बच्चों की स्कूल की हॉलिडेज करने पड़ी आज मैं आप साथ शेयर करने जा रहे हूं इस मास को आप घर पर किस तरह से बना सकते हैं मास के दाने के लिए आपको सबसे पहले मेजर्मेंट चाहिadem नाप ज़रूर्य चाहिए ये क्लोथ मैंने अपने मेजर्मेट की इसाप सर्द के लिए हुआ है यहां से और यहां तक आपको नाप लेना है किसी भी कपड़े का जिसका आप बना लगे देखी मने यहां से और यहां से नाप लिया हुआ है इतना कपड़ा है पुल्यूशन फ्री मास्क बनाने के लिए आप इस तरह से कॉटन का दुपट्टा या फिर इस तरह से हैंकी जो होते हैं उनका भी आप यूज कर सकते हैं पुल्यूशन फ्री मास्क बनाने के लिए यह मैंने एक कपड़ा कट कर रखा है और साइड में जो मैं इसकी स्टिप्स बनाऊंगी उसके लिए मैंने यह स्टिप्स कट करके रखी हुई है इस तरह से देखिए यह कपड़ा है मैंने कट कर लिया है और मास्क बनाने के लिए के आप थोड़ा से यहां से फोल्ड कर दें इस तरह से दोनों सइध से और उसके पार कि इस तरह से अब इसको यहां से इस तरह से आप स्टेच कर लाई हैं सुई की हेल्प से यह मशीन की हल्प से यह ए आप सको statut कर sab और इसको इस तरह से थोड़ा सा फोल्ड करने के बाद इस तरह से फोल्ड कर लेंगे तो थोड़ा यह मजबूत हो जाएगा इस तरह से यहां से ताय देखिए इस तर्छप को कि है अutta Pent इस तरह से यहां से बनाए अगर आपको यह बैसल लूज लगती है तो इसको यहां से इस तरह से आप दुबारा फोल कर सकते हैं यह ताइटoter हो जाएगी अगर आपको लूज लेते हैं तो इसको इस तरह से वापस अंदर की साइड फोल्ड किया और इस तरह यहाँ पर जितने आपको लूज है उतना अंदर की तरह फोल्ड करके स्टेच कर देजें इसी तरह इधर की साइड से देखिए इस तरह से इसी तरह से यह मैंने स्टिप्स बड़ी इसलिए काटी थी क्योंकि अगर आपको बड़ी ज़्यादा ज़रुवत है तो अब बड़ी और छोटी ज़्यादा जरुवत है तो छोटी इस तरह से आपका यह मास बनकर रेडी हो गया जहां पे मैंने स्टेपलर का यूज किया है आप सुवीधागी की हेल्प से इसको स्टेच कर लें या मशीन की हल्प से इसको स्टेच कर लें यह आपका पुरुशेख्री मास बनकर रेडी हो गया बनाने के बाद इसको पहनना भी उतना ही असान है इस तरह से इसको आप अराम से पहनना पढ़ेग़ ना तो इसमें बानने के जिंजट निकाल सकते तरह से यह बन गया है यह तो मैंने इसमें स्टेपलर किया अगर आप इसको अच्छे से स्टेच कर लेंगे तो आपका बिल्कुल पका हो जाएगा आप चाहे तो इसकी जगा आप रबर बेंट का भी यूज कर सकते हैं नहीं तो आप यहां बर दो डोरी लगा दे यह बानने वाला भी बन जाएगा आपको मास्क कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएए और वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज लाइक करें शेर करें और सब्सक्राब करें मेरे चैनल को थैंक्यू